कांग्रेस में वरिष्ठ नेता कोटा उत्तर विधायक पूर्व गृहमंत्री शांति धारीवाल ने आज बीजेपी की भजन सरकार पर कोटा प्रवास पर रहते हुए तीखा प्रहार किया। धारीवाल ने बीजेपी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि राजस्थान में सरकार लोकसभा चुनाव प्रचार में जुटी हुई है। प्रदेश में अभी फिलहाल ट्रांसफर इंडस्ट्री चलाई हुई है। बीजेपी सरकार में ट्रांसफर और पोस्टिंग उद्योग बना दिया। उन्होंने कहा कि इस सरकार का आम जनता पर कोई ध्यान नहीं है। कानून व्यवस्था को लेकर भी धारीवाल ने कहा कि प्रदेश में हर दिन अपराध हो रहा है। बीजेपी के लोगों ने कानून व्यवस्था को विधानसभा चुनाव में मुद्दा बनाते हुए कांग्रेस सरकार के खिलाफ दुष्प्रचार किया था, लेकिन आज के वक्त ऐसा कोई दिन नहीं बीत रहा है कि प्रदेश में किसी जिले से लूट, दुष्कर्म सहित आपराधिक घटनाएं सामने नहीं आ रही हो। हर जिले से लूटपाट की घटनाएं वारदातें हो रही है। कानून व्यवस्था बिल्कुल चौपट हो चुकी।
जिस कानून व्यवस्था को लेकर के भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस को बदनाम करने की कोशिश की थी, आज हालत ये है कि कोई दिन ऐसा नहीं जाता कि जिस रोज़ दुष्कर्म की खबर नहीं आती हो, और कोई दिन भी ऐसा नहीं जाता कि जब जबकि कोई लूटमार की कोई खबर नहीं हर ज़िले से, हर ज़िले से जो है लूटमार की खबर आती, खबर नहीं आती, क्योंकि कानून व्यवस्था पर किसी का ध्यान ही नहीं है। ये तो सिर्फ लोकसभा के चुनाव के प्रचार के लिए सारा सारा मंत्रिमंडल लगा हुआ है। इनको कोई चिंता नहीं है किसी प्रकार की कि भाई प्रशासन क्या है, प्रशासन में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, किस तरीके से ट्रांसफ़र पोस्टिंग की इंडस्ट्री चल रही है, उद्योग चल रहा है बाकायदा ट्रांसफ़र पोस्टिंग का, और बाकी यहाँ के जो लोगों को जो जो संकट पैदा हो रहा है लोगों के सामने, उसके बारे उसको निपटाने के लिए इस सरकार की तरफ से कतई कोई प्रयास नहीं हो रहा, इनका ध्यान ही नहीं है।